Hit the subscribe button and the bell icon for a daily update and notification.
Hello everyone, welcome to BeautyPetals. आप सभी लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ Neutrogena एक और प्रोडक्ट के बारे में, वो है Neutrogena का daily scrub black head elimination करने वाला है। गाइस, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत अच्छा। मतलब ये Neutrogena का जो फेस वॉश जिसका मैंने रिव्यू करा था वो अच्छा था, पर मुझे पर्सनली इतना खास नहीं लगा। ये जो स्क्रब है ना वो लिटरली लिटरली बहुत ज़्यादा अच्छा है। फाइव में से फाइव रेटिंग है इसकी, क्वांटिटी भी अच्छी खासी मिल जाती है। जिनको भी ब्लैक हेड्स की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, ब्लैक हेड्स, वाइट हेड, उनके नोज़ एरिया पर, उनके चिन एरिया पर है, डेफिनेटली इसको ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा माइल्ड स्क्रब है, आप इनको वो डेली यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आपकी अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप डेफिनेटली इसको वीक में तीन बार यूज़ करें, और आपकी स्किन अगर ऑयली है तब भी आप इसको वीक में तीन बार ही यूज़ करें। ये स्क्रब कितना भी माइल्ड क्यों ना हो, डेली बेस का स्क्रब क्यों ना हो, फिर भी आपके आपकी स्किन को ज़्यादा स्क्रब नहीं करना चाहिए, ज़्यादा एक्सफोलिएट नहीं करना चाहिए। बट मेरी स्किन ऑयली है तो अगर मैं डेली स्क्रब करती भी हूँ तो मेरी स्किन को कोई भी ड्राइनेस की और इचीनेस की प्रॉब्लम नहीं होती। पर जो ड्राई स्किन वाले हैं वो डेली डेली स्क्रब करेंगे तो उनकी स्किन ड्राई भी हो जाएगी और उनको इचीनेस भी बहुत फील होगी। तो इसको वीक में तीन बार ही यूज़ करें। ओके, इसका बेस्ट वर्क जो है वो ये है कि ये आपके स्किन को ब्राइट करता है और आपके ब्लैक हेड को एलिमिनेट करता है। बट ये है कि ब्लैक हेड्स का ऐसा रहता है, आपको आपके फेस बहुत केयर करनी पड़ती है, एक अच्छा स्किन रूटीन फॉलो करना पड़ता है, तब जाकर हेड्स हैं वो आपके फेस से रिमूव होते हैं। ठीक है, तो आप ये चीज़ याद रखें, एक अच्छे फेस वॉश के साथ एक डेली एक स्क्रब भी यूज़ करना बहुत अच्छा रहता है आपके फेस की डीप क्लीनिंग करने के लिए। ठीक है, ये फेस वॉश बहुत ही ज़्यादा माइल्ड है, इसकी जो फ्रेगनेंस है ना वो बहुत ही अच्छी है, बहुत प्लीसेंट है, प्यारी स्मेल है। और ये Neutrogena का प्रोडक्ट है, सेकंड प्रोडक्ट जो मैंने यूज़ करा है और मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है ये प्रोडक्ट। और हम इसके वेट की बात करें तो ये 40 ग्राम है और इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो टू इयर्स है, आप इसको टू इयर्स तक ही आपको इसकी सेल्फ लाइफ मिलती है। और इसकी जो रेट है वो है वन हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज़। इसकी जो एम आर पी है वो है वन हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज़। ये थोड़ा इसके वेट के अकॉर्डिंग, इसकी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग इसकी जो प्राइस है वो थोड़ी हाई है, बट मुझे ऑफ़र में ये वन हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ का मिला था। तो वन हंड्रेड टेन के अकॉर्डिंग फोर्टी ग्राम ओके ओके है। ये मान सकते हैं कि रेट आपने इसकी दुगनी दी और क्वांटिटी आपको आधी ही मिली, ऐसा है। बट it's okay, अगर वर्क अच्छा है तो थोड़ा बहुत अगर प्रोडक्ट अपने रेंज से ऊपर भी जाता है तो कोई ज़्यादा खास प्रॉब्लम नहीं होती है। ओके, इसको डेली स्क्रब ये इसीलिए भी है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा माइल्ड है। इसके जो पार्टिकल्स हैं ना, आप अपने फेस को स्क्रब करते हो ना तो वो धीरे धीरे डिज़ोल्व हो जाते हैं। तो मतलब आपके फेस को ये स्क्रब तो करता है पर ओवर एक्सफोलिएट नहीं करता है। कुछ कुछ जो स्क्रब होते हैं वो बहुत ज़्यादा हार्श होते हैं, मतलब वो उनके जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े बड़े होते हैं, वो तो डिज़ोल्व भी नहीं होते। वो पार्टिकल्स कैसे जब आप इसको स्क्रब करते हो करते हो वो वैसा का वैसा ही बना रहता है, कुछ होता ही नहीं है ऐसा लगता है। बट ये है जो बहुत ज़्यादा माइल्ड है और आपके फेस को बहुत अच्छे से स्क्रब करता है। आप जब आप उसको अपने फेस पर यूज़ करते हो फिर आप धीरे धीरे स्क्रब करते हो, एक दो मिनट के बाद ये आपके फेस को स्क्रब के साथ अच्छे से क्लीन भी कर देता है। और इसके पार्टिकल्स इतने ज़्यादा छोटे छोटे हैं कि आपके स्किन पर वो बहुत ज़्यादा इचीनेस फील नहीं होने देते हैं। और इसके यूज़ करने के बाद जब आप अपना फेस वॉश करते हो तो आपका फेस बहुत ही ज़्यादा स्मूथ ब्राइट फील करता है। और साथ ही साथ आपके जितने भी डेड स्किन सेल्स होते हैं वो पूरे रिमूव हो जाते हैं, आपके जो पोर्स होते हैं उनकी डीप क्लीनिंग हो जाती है। रेटिंग मैंने आपको पहले ही बता दी, फाइव में से फाइव है। इसको ड्राई टू ऑयली स्किन सब यूज़ कर सकते हैं, ये बच्चों के लिए नहीं है, बच्चों के ऊपर इसको यूज़ ना करें। और डेफिनेटली ये पैराबेन फ्री है, ये मुझे बहुत पसंद आया। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। और अगर आप इसको यूज़ करते हैं और आपके साथ इसका एक्सपीरियंस कैसा रहा वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बाय।